मेरे साथ बोलिए बारत मता की अरे हैसी आवाद नहीं चले भी गए यहां से दिल्ली तक आवाद जानी चाहिए मेरे साथ दोनों हाथ उपर उठाईए विजय के संकल्प की मुठी भीचे और प्रचन आवाद से बोलिए बारत मता की स्रीमती अनिता मौंगाई जी मेर रुशिकेश प्रदेश प्रोक्ता स्री नविन ठाकूर जी और आज जिन को जिताने के लिए मैं यहां आया हूँ ऐसे अमारे लोग प्रिय प्रत्यासी प्राई सहदेव सिंग्पुंडीर जी और आज की सभा में आये हुए प्यारे भाईो बेनों माताओ और मेरे जीगर के तुक्रे जैसे ही हुआ मित्रो मित्रो सबसे पहले तो मैं चमाप्राजी हूँ कि मैं आज सुबे से ही थोड़ा लेट चलना था और आप लोगों को काफी देर बैठना पड़ा है मगर अच्छा ही हो गया कि मैं आपको देख पाया वरना दिल्ली से आकर दिल में मलाल लेकर जाता कि आज आपको मिल नहीं पाया कि इसको पूरी देश और दुनिया देव भूमी के नाम से जानता है और पूरा देख इसको बीर भूमी के नाम से भी जानता है यही पर बगवान केदा नाज स्वयम विरास्ते है बत्री विशाल भी है गंगोत्री और यमनोत्री यहीं से मागंगा और जमना निकल कर समग रफीश्व का कल्यान करती है हम कुन साइपी यहीं पर है यह देव भूमी को मैं बार बार प्रनाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहिए देश का कोई हिस्चा एथा नहीं होगा देश का कोई खाव एथा नहीं होगा जहां से उत्राखन के चार दंकी यात्रा पर कोई न कोई नहीं आया होगा एथा पूरे देश का एक भी आउन होगा मित्रो आज मैं जब यहां आया हूँ तब मैं आप सभी को कहना चाहता हूं कि यह उत्राखन की जब रचना होती थी इतके लिए अंदोलन होता था उस वक एक कॉंग्रेस पार्टी का स्टेंड क्या हूँ आज आपके सामने जब कॉंग्रेस के नेता बोट मांगने आये तो देवगूई के वास्यो एक जड़ूर पुछना के रामपूरती राह पर हमारे बच्चों पर घोली किसमे चलाई था यही कॉंग्रेस और उनके साथी सपा बसपा थे जो देव गुमि को बनने नहीं देते थे उत्राखंड को बनने नहीं देते अटल जी ने बड़ा सहाथ करकर जराभी विवाद के बगर उत्राखंड की रचना करी और आज अपना उत्राखंड एक स्वतंत राज्य के प्रदान मंत्री अटल जी ने किया और उत्राखंड को सवालने का काम हमारे अभी के प्रदान मंत्री और हम सब के लादले ने का नरेंद्र मोदी जी ने किया है उत्रुन नरेंद्र प्रदी वालों को मैं पूछना चाहता हूं रामपूर तिरावा गोलिकांड घटी मार्या मत्रूरी का गोलिकांड आप तो भूल सकते हो मगर उत्राखंड की जन्ता भूल नहीं सकते उसके बाद भी जब आपके हाथ में सासन आया विकास के नाम पर हमेशा आपने सपले खोटाले और फ्रस्टा चार किया को ने सरकारे जब जब आई केंद्र में हो या उत्राखंड में उसमें देव भूमी की उपेट्सा चलने का काम किया 2013 की आपदा इसका बहुत बड़ा उदार भाईयो बहनों मैं आज कहने आया कि आपदा में शती ग्रस्थ हुआ हमारा केदार नाथ केदार धाम आज मोदी जी ने पुन निर्मित करकर पूरे देश में आकर्शन का केंडर हो एसा किदार धाउं बनाने का काम इसको कहते हैं विकास की घंजा चला मित्रों अभी अभी अरीज रावद्दी ने यहां पर कहा है कि हम यहां उत्राखंड में एक मुस्लिम इनिवर्सिटी बना रहे हुआ हुआ मैं आपको पुछने आया हुँ भाई आप मुझे बताओ मा सरस्वती के धाम में इनिवर्सिटी में कोई धर्म का काम होता है क्या जरा जोड़ जबल होता है क्या एक तूश्टी करंकी रात्य जी कॉंग्रेस पार्टी ने शुरू की है और उत्राखंड के पहाड़ों पर अब रोहंग्या दिखना शुरू हो गए है तो रोहंग्या मुस्लिमों को खुसाने का काम उनके नेत्र तुमें चल रहा है मैं आपको वादा करने आया है आप कुंडीर साब को जिता दीजे हमारे धामी जी को मुझ्यमंत्री बना दीजे रोहंग्याओं को चून चून कर प्रण्यवर्य सेथ्दित निकालने का काम अब भारतिये जन्तयास पार्थू को एक वर हमम उन स्टाम के लिए क्रसस्याओं करते हैं कि दॉर्धृ दार करते हैं तो भंद्री दांऌ की बनाने की बात करते हैं के दानाच से हेंकुंसाइब रोप पे पहुंचे इसकी चिल्टा करते हैं तो दुसरी और कॉंग्रेस इंकलेक्टर के पास आजाकर एक रोहंग्याग घुस्पेट्रियों को राशन कार्ड और हाईडी कार्ड देने का काम करवा मैं आपको कहना है उत्राखन के अंदर ये प्रभूति को हम नहीं चलने देंगे मित्रोच जराभी में चलने हैं हमारा कॉंग्रेस ने यहां पर चार धाम चार काम का नारा दिया है आज प्रियंका जी आने वाजी है नारे को उन्होंने दोरा आया है मैं उनको पूछना चाहता हूं प्रियंका बेहन आपकी तो चौधी फिड़ी है हर फिड़ी में एक-एक काम करते ना तो हमारे लिए कोई काम नहीं बचता आज तक क्यूं नहीं सत्तर साल तक सत्तर साल तक बद्री दाम का पुना निर्मान नहीं किया चार जाम पहुचने के लिए और वेजर रोड नहीं बनाया और आज आपको चार काम याद आ रहें क्यूंकि वॉट चाहिए उत्राखंड वाले बड़े चतूरे भाई सब जानते हैं कि वॉट की सिजन आई है सब्सक्राइब है इसलिए को अंग्रेस की सरकारे थी तब मनी ओर्डर की राजबी की अर्थ व्योस्ता चलती थी मैं आपको कहकर जाता हूं हमने पांच साल में नीव डालने का काम किया है एक और पांच साल दे दिजे हम आत्म नीर पर उत्राखंड बनाने का काम करें सब्सक्राइब है यहां पर भिकास की गंगा केवल और केवल मोदी जी ही बहा सकते हैं कांग्रेस के जमाने में यहां पर राष्ट्रिय सुरक्षा की भी अंदेखी और मित्रों कैसे कहके जवाब देखी एक कॉंग्रेस के रक्षा मंत्री को किसी ने पुछा कि भी पहाड़ पर पलायन हो रहा है रोड क्यूं नहीं बना रहे हो तो उन्होंने कहा कि रोड बनाने से सत्वु देश में भुसाएग अरे जैना क्या करेगी मैं आज आपको बताने आया हूं मित्रों कि नरेंद्र मोधी की भारतिय जनता पाटी की सरकार है किसी की हिम्मत नहीं है हमारी सिमा और जैना पर आँख भुदा कर देख कर देश साल दक सोनिया मनमोहन की कॉंव्रेस की सरकार चलती थी पकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया गुजाते थे हमारे जवानों के सरकार कर लेगा किसी मनमोहन जी कूफ नहीं कर थे मोदी जी की सरकार आप लोग ने बना दी चौदा में पांच की पांच सीके दे दी पूरी और पुल्वावा में हमला हुआ हमारे जवानों को मार दिया गया पाकिस्तान को लगा कि अब भी कुछ नहीं होगा वो भुल गए कि अब कॉंग्रेस की सरकार नहीं है भारतिय जं और अब मन्मोहन चिंग प्रिदान मंत्री नहीं है श्री मोदी जी प्रिदान मंत्री है जशी दिन में जर्जीकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुच कर आतंकवाद्यों का सफाय करने का काम हरे ज़िए मोदी जी ने देश को सुरक्सित करने का काम किया आख पूरी दुनिया जानती है पूरी दुनिया जानती है कि भारत की सिमा और सेना के सामने आख उठाकर दिखा नहीं जाए मित्रों मैं उत्राखन के विकास की बात बात में करता हूं पहले हमारे सहस्पुर्विधान सभा में माल्डूंग पेजर योदना के तहट 150 करोब रूपये से पीने के पानी की योदना भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने बनाई इसमें स्यामा प्रसाद मुकर्ची जलास है पड़ी योदना के तहट तरेपन गाओं में सुच पीने का पानी पहुचने वाले कटवा पानी पेजर योदना हमने बनाई अलका फुरी नया गाओं में नलकुप जलास है और जल वितर की पाइपलाई दान डालने का काम किया सहीच सत्यंद्र चौहान राज के इंटर कॉलेज और सिला की अटल आदर्स भिठाले बनाने का काम भी ये भार की जलता पाईए आसन और सिक्ला नदियो पर बाढ़ को रोकने का काम किया वाले सहस्पुर्वे एक साइंसी की तेड़ सो करोड रुपिय के खर्चे से बनाई जिससे पूरे उत्राखन से बक्षे विध्यान को चांशेता हुआ हमने फिकास के काम किये मोदिजी ने हर गरीब के घर में घैष भेतों का में हर घर में सोचाले भेते का काम किया है हर घर में बीगली पुचाई है उत्राlan के सभी नगरिकों कह पाँच लाग तक का सारा स्वास्त का खर्चा अग नरेंग्र मोदी और पूसकर धामी दे रहे हैं मित्रों एठार की जन्ता पाद मुझे बताओ बैसाजपुर्वालों कितने लोगों ने ठीका लगाए तेरा हाथी पर करो सबका लगाया ना सबका लगाया ना ए राहूल बाबा जब कोरोन आया जब कहता है तिका मत लगाई हो यह मोदी का ठीका है बाद में डर कर यह उसने भी ठीका लगा दिया मगर उत्रा खनवालों आप उनकी सुनते नहीं हो मुझे मालूम है मगर उनकी सुनकर जो ठीका न लगाया होता तो तीसरी लहर में सुरक्थित रह पाते क्या जोर सबलों रह पाते क्या माता हो भाई हो बेनो मोदी जी ने 130 तरोर की जंता को फ्री ओप कोश्ट कोरोन का ठीका लगाने का काम नरेंद्र मोदी जी जी ने दो साल तक देश के अक्सी करोर गरीबों को हर मां पांच किलो मुप अनाज बेने का काम करकर कदीब के घर के चूले को जलता रखने का काम हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी तीका करने में से उपर ही नहीं आते मैं उनको पूछना चाहता हूं प्रियंका जी आज आई है तो कहकर जाना मोदी जी ने उत्राखन में 80,000 गरीबों के घर बनाए पांच पीड़ी हो गई आपकी आपने कितने बनाए थे आकड़ा कहकर जाना सक्तर हजार से ज्यादा लोगों को खैस के जिलिंडर दिये और देड़ लाग करों में स्वाचाले बनाने का काम भारती जन्ता पाइटी की बोदी सरकार ते उत्राखन में एक भीगर ऐसा नहीं है जहां से कोई न कोई स्याना में नगा इसलिए उत्राखन को भीर भूमी कहा जाता है उत्राखन के जवानों ने मा भारती की रक्षा के लिए अपना रक्त बहाकर भारत मा को सुरक्षी करने का काम सिया है भूड़ा तेश आज उत्राखन का रूनी है और नत मस्तक होकर उत् जवानों की मान की ती आपर भारत सर्कार 40 सार्ट की बारत सर्कार वन रेंग वन पेंशन की यूद्ना लाए और जवानों का सर्मान करे रीटायर जवानों का सर्मान जवानों सर्कार ने चालीश साल से कॉंग्रेसित करते नहीं थे नरेंद्र मोदी सरकार ने आने के बाद एक ही साल में सेना के जवानों को वन रेंग वन पेंशन देने का काम कर दिया और 20 लाग से ज़्यादा रीटायर जवानों को घर में आज के दर से पेंशन पहुंच लिए मित्रों मैं इतना ही कहने आया हूं कि भार्टी जलता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने देश को सुरक्षिक देश को सम्रूत कि देश के युवाओं के लिए विष्व के मंच पर वो खड़े रह सके इस प्रकार की जिक्सा पद्धदी को लाने का काम कि देश के युवाओं के लिए स्टार्ट अप के मौके बनाया है पहार पर भी ऑक्सिजन उत्पादन के सहिंहत्रा लगाने का काम भार्टी जनता और पूरे देश में दूसरा एम्स का सुविदा अगर कही करा है तो यह मेरी देव भूमी में मोजी जी ने करने का काम किया है वित्रो और करते हैं माताओ भाइदो बैनो मैं आपको कहने आया हूं अब तो फ्रीज में बोटल रखती है महिला है और पहले मठी आऻके देर व्यादे ना बहनो मठी यादे लेना तो मठी लेने जाते तो टकओरा लगा देना उस पर पक्षिय के नहीं है लगातो है अब dothos रुपय की मठीग पूपार नरेंद्र मोडी जी और यहां पुसकर धामी जी यहां से पत्र लिखते हैं वहां से योजना बनकर उत्रा धन में वापीस आ जाती है कि दबल एंजिन सरकार हमारी देव भूमी को दुरूद्गति से आगे बढ़ाएगी इसलिए मायाँ तिल्ली से हाग जोड कर आभी साप सभी लोगों को विनंति करने आया हूं हमारे पुंडीर जी को प्रचंद बहुमत के साथ जिता कर इधान सभा में बेजें कि पीजेंगे क्या जोहर से बोलो पेजेंगे क्या एक कमर के दिशान पर बटन दबाएंगे क्या भूसकर दामी को मुख्यमंति बनाएंगे क्या मोदी जी के हाथ मजबूत करेंगे क्या तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाए उठाए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी पीचे और प्रचन आवाद से बोलिए भारत मता की जैए